Hi guys, welcome back to our channel. दोस्तों, आज हम एक ऐसी मूवी देखने वाले हैं जिसमें एओन नाम की एक कंपनी है। जैसे हम ब्लड डोनेट करते हैं, कुछ लोग तो किडनी भी डोनेट करते हैं, लेकिन इस कंपनी में उम्र को डोनेट करते हैं। एक इंसान अपनी उम्र डोनेट करके बदले में बहुत सारा पैसा लेके जाता है। रईस इंसान जो बूढ़ा हो चुका है वो दोबारा जवान होना चाहता है। एक कंपनी उस इंसान के लिए छोटी उम्र के गरीब लोगों को ढूंढती है जिन्हें पैसे की सख्त जरूरत, और उनकी उम्र के 15 साल लेकर उनको पैसा देती है। इतना पैसा जो कभी अपनी लाइफ में कमाने। अगर ऐसा सच में होगा तो इस दुनिया में क्या होने वाला है, इस मूवी में बताते हैं। मूवी का नाम है paradise. मूवी की शुरुआत में एन कंपनी के मैनेजर मैक्स को दिखाते हैं। वो इस मूवी का हीरो है। मैक्स एन कंपनी में सेल्स मैनेजर है। वो एक लड़के से बात कर रहा है। उस लड़के के माता पिता इस देश में आके बहुत साल हो गए हैं, लेकिन अभी तक वो सिटीजनशिप नहीं लिए। उस लड़के के पिताजी को दुकान रखने की बहुत इच्छा है, लेकिन पैसे की कमी के कारण वो दुकान नहीं रख सकते। मैक्स उस लड़के से कहता है, तुमको एक अच्छा ऑफर मिला है, तुम अपनी एज से 15 साल हमको दे दो, हम उसके बदले तुम्हें बहुत सारा पैसा देंगे। वो लड़का कहता है, मैं तो सिर्फ 18 साल का हूँ। मैक्स कहता है, 18 साल की उम्र के बाद ही हम किसी की उम्र को ले सकते हैं, लेकिन हम तुम्हें जबरदस्त नहीं करेंगे, तुमको खुद देना होगा। इस लड़के की 18 साल होते ही मैक्स उसे ढूंढते हुए आज यहाँ आ गया। वो लड़का कहता है कि 3 साल या 5 साल की उम्र आप लेंगे, मैं सोच रहा था, लेकिन आप तो 15 साल मांग रहे हैं। मैक्स कहता है, इस 15 साल में जितना हम पैसा दे रहे हैं उतना तुम कभी नहीं कमा पाओगे। वो लड़का कहता है कि मेरी गर्लफ्रेंड भी है। मैक्स कहता है, कोई बात नहीं, तुम्हारी उम्र 33 की हो जाएगी, उस लड़की से शादी कर लो और सेटल हो जाओ। तुम्हारे पिताजी ने अभी तक सिटीजनशिप नहीं लिया, इस पैसे से वो भी ले लेना और अपने पिताजी के लिए एक दुकान भी खरीद लेना। उस लड़के से डॉक्यूमेंट में साइन लेकर वहाँ से जाता है। मैक्स वहाँ से बाहर आता है। वो जगह को दिखाते हैं, वो स्लम एरिया जैसे दिखता है। उस एरिया को क्रॉस करके दूसरी तरफ आता है। एक प्लास्टिक जर्किन को पहन लेता है। वहाँ पे कुछ लोग इस कंपनी का विरोध करते हैं, उनको क्रॉस करके जाता है। वे लोग उसके ऊपर टमाटर फेंकते हैं। वहाँ से सीधा कंपनी के अंदर जाता है, जर्किन को डस्टबिन में डालता है। कंपनी के अंदर जाते वहाँ पे एक लड़की कहती है, कितने देर से मैं आपका वेट कर रही हूँ। वो कहता है, मैंने तो अपना 15 साल तुम्हें दिया है, तुम मेरे लिए कुछ देर वेट नहीं कर सकती। वो कहती, चलो जल्दी, टाइम हो रहा है, आज फंक्शन है, तुम्हें मालूम है ना, फिर भी इतना देर आए। वे लोग फंक्शन में जाके बैठते हैं। Best employee of the year Max को देते हैं। वहाँ उस कंपनी की CEO आती है जिसका नाम सोफी है। मैक्स को ऑल the best बोलती है। फिर इस कंपनी के बारे में बहुत सारी बातें सबको बताती है। वो कुछ साइंटिस्ट के नाम लेती है और कहती है कि अगर ये लोग 50-60 साल के बजाय 150 साल जिंदा रहते तो आज ये इस दुनिया को कहाँ से कहाँ तक लेके चले गए होते। 15 लोग जिसने नोबेल प्राइज लिया है उनकी लाइफ को हम और बढ़ा रहे हैं, उसके लिए हम लोगों ने उन्हें दूसरी जगह में रख के ट्रीटमेंट चालू किया है। वे लोग बहुत साल जिएंगे तभी हमें बहुत सारी टेक्नोलॉजी मिलेगी। दूसरी तरफ 15 साइंटिस्ट को दिखाते हैं, उनकी उम्र को 15 साल कम करके उनकी लाइफ को बढ़ाए हैं। वो ट्रीटमेंट खत्म होते ही वे लोग यंग हो जाते हैं। वहाँ पे एक लड़का जो नर्स है वो अचानक से उन सब लोगों को शूट करने लगता है। डॉक्टर और कंपाउंडर को घुटने पर शूट करता है।
उन 15 लोगों को वो शूट करके मार डालता है। ये बात सीईओ को पता चलती है तो बहुत ही टेंशन होती है। उन्हें पता चलता है कि एडम ग्रुप के लोगों ने ये काम किया है। एडम ग्रुप की एक लेडी जो उनके बॉस है, वो कहती है कि उम्र को डोनेट करने के लिए आप लोग गवर्नमेंट से परमिशन ले सकते हो, लेकिन मैं आप लोगों के परमिशन नहीं दूंगी। तुम लोग गरीब लोगों से उनकी उम्र को छीन के रईस लोगों को इन उम्र को दे रहे हो। जो भी उम्र कम करने के लिए ट्रीटमेंट करेगा हम उन सब लोगों को मारेंगे। सीईओ कहती है कि एडम ग्रुप के और कौन कौन इस कंपनी में काम कर रहा है, पहले उन्हें ढूंढ निकालो। एक आदमी जो न्यू एम्प्लॉय है, इससे पहले वो पुलिस में काम करता था, वो कहता है मुझे एक काम दीजिए। दूसरी तरफ मैक्स की वाइफ को दिखाते हैं, वो अपने अपार्टमेंट जाती है। घर में हीरो रोमांटिक डिनर अरेंज करता है। मैक्स अपनी वाइफ को अवार्ड के बारे में बताता है, वो बहुत खुश होती है। मैक्स कहता है कि घर बहुत छोटा है, अपन बहुत जल्द बहुत बड़ा घर लेंगे। वो कहती है कि इस घर का लोन अभी तक हमने नहीं चुकाया, तुम बड़े घर की बात कर रहे हो। वो कहता है कि हमारे बच्चे होंगे तो ये घर बहुत छोटा रहेगा। वो कहती है बच्चे होने दो, उसके बारे में बाद में बात करेंगे। दोनों रोमांस करते हैं। हीरोइन अपने मॉम डैड को देखने उनके घर जाती है। वे लोग सुपर मार्केट से बहुत सारी चीज को घर लेके जाते हैं। मैक्स के ससुर मैक्स के ऊपर बहुत ही नाराज रहते हैं क्योंकि वो जो काम कर रहे हैं उन्हें बिल्कुल पसंद नहीं। वो भी उस कंपनी के खिलाफ है। वो कहते हैं दूसरों की जिंदगी को खरीदना बहुत गलत बात है। वो कहता है एक कैंसर पेशेंट जिसके पास अपनी ट्रीटमेंट के लिए पैसा नहीं है, वो अगर अपना 5 साल या 10 साल इस कंपनी को देगा तो उसे उसके बदले बहुत सारे पैसे मिलेंगे जिससे वो अपना ट्रीटमेंट कर सकता है, उसकी जान भी बच सकती है। मुझे ले लो, मेरे पास भी पढ़ने के लिए पैसा नहीं थे, मैंने भी अपनी उम्र को बेच के पढ़ा है। ऐसे कई लोग हैं जिनके पास पैसे नहीं है, जिनको पैसे की सख्त जरूरत है, उनको हमारी कंपनी बहुत हेल्प करती है। इसमें गलत की कोई बात ही नहीं है। हम किसी को जबरदस्ती नहीं करते। वे लोग अपनी मर्जी से उम्र को डोनेट करते हैं, उसके बदले उन्हें काफी पैसा मिलता है जिससे वो अपनी जिंदगी ऐशो आराम से जी सकते हैं। वहाँ से मैक्स अपने घर आता है। घर आकर देखता है कि उनका अपार्टमेंट पूरा जल रहा है। वो अपनी वाइफ को कहते हैं घबराने की जरूरत नहीं है, हमारे पास इंश्योरेंस है, उसे हम क्लेम कर सकते हैं। इंश्योरेंस कंपनी में कहते हैं कि अगर आपके घर में वायर शॉर्ट होकर फायर होती या एसी के वायर से फायर होती तो हम कुछ कर सकते थे, लेकिन आपके घर में कैंडल जलने की वजह से फायर हुआ है, हम कुछ नहीं कर सकते, गलती आप लोगों की है। वो लेडी कहती है कि बैंक ने आपको कर्ज घर लेने के लिए दिया था, जब वो घर नहीं है तो बैंक के लोग आप लोगों की चीजों को जब्ती करने आने वाले हैं। आप लोगों की लापरवाही के कारण घर में आग लगी है, हम लोग इंश्योरेंस क्लेम नहीं कर सकते। ये सुन वो दोनों काफी टेंशन होते हैं क्योंकि लोन अमाउंट बहुत ज्यादा था। मैक्स कहता है कि अगर मैं सारी जिंदगी में नौकरी करूंगा तो ये लोन को नहीं चुका पाऊंगा। वो लेडी बताती है कि आप लोगों के पास बस एक ही सिक्योरिटी बची है जिसके जरिए तुम लोग ये लोन चुका सकते हो। लोन लेते वक्त मैक्स की वाइफ ने एक डॉक्यूमेंट में साइन किया था, उसमें लिखा था कि अगर हम लोग लोन नहीं चुका पाएंगे तो मैं अपनी उम्र के 40 साल बैंक को डोनेट करूंगी। लेकिन ये बात मैक्स को नहीं पता था। ये सुनते हुए काफी परेशान होता है। अब ये दोनों कुछ नहीं कर सकते क्योंकि लोन तो उन्हें चुकाना ही है। मैक्स कहता है कि मैं अपनी 40 साल डोनेट करता हूँ। कोई ऐसा आदमी नहीं था जो उसकी एज को ले सके, लेकिन उसकी वाइफ का डीएनए मैच होता है। मैक्स अपनी वाइफ से कहता है तुम परेशान मत हो, मैं कोई ना कोई रास्ता जरूर निकाल लूंगा। बाहर आते ही मैक्स की वाइफ को पुलिस पकड़ लेती है। मैक्स सीईओ को देखने के लिए आता है। वो मैक्स से कहती है कि मैं तुम्हारी हेल्प करूंगी, लेकिन 2 हफ्ते होने के बाद भी उसे कुछ हेल्प नहीं मिलता। मैक्स अपनी वाइफ को छुड़ाने की बहुत कोशिश करता है लेकिन कोई फायदा नहीं होता। आखिर वो दिन आ जाता है, उसकी वाइफ अपने 40 साल डोनेट करने वाली है। मैक्स आखिरी बार अपनी वाइफ से मिलना चाहता है लेकिन उसे मिलने नहीं देते। मैक्स की वाइफ का ट्रीटमेंट चालू होता है। उसके 40 साल को एक बूढ़े आदमी को दे देते हैं। अब उनका लोन खत्म हो गया। मैक्स अपनी वाइफ को लेकर जाता है। उसकी वाइफ बूढ़ी होने लगी है, फिर भी मैक्स कोई ना कोई रास्ता ढूंढने की कोशिश करता है। उनकी ख्वाहिश थी कि उन्हें बच्चे होंगे, लेकिन अब वो नहीं हो सकता। बढ़ती उम्र की वजह से उसकी वाइफ बहुत ही उदास रहती थी। उन दोनों का रिश्ता पहले जैसा नहीं है। मैक्स एक पार्क में बैठा था। वहाँ एक बच्ची आती है। वो अपने बैग में बहुत सारे ड्रग्स रखी है। वो मैक्स को खरीदने को कहती है। वो ड्रग्स नहीं खरीदता, लेकिन उस बच्ची को देखता है। मैक्स को अपनी वाइफ की हालत देखी नहीं जाती। वो कहता है कि मैं उस आदमी को जरूर ढूंढ निकालूंगा जिसने मेरी वाइफ की उम्र ली है। उससे मैं अपनी वाइफ की उम्र को वापस लूंगा। वो अपनी वाइफ को उसके मॉम डैड के घर छोड़ता है। अपनी बेटी को इतना बूढ़ा देख वे दोनों मैक्स को बहुत डांटते हैं। वो कहते हैं कि इन सब का कारण तुम ही हो, तुम्हारी वजह से मेरी बेटी इतनी बूढ़ी हो गई है। वो कहता है कि आप लोग फिक्र ना करें, मैं अपनी वाइफ को जरूर ठीक करूंगा। उस बच्ची को दिखाते हैं जो ड्रग्स बेचने आई थी। असल में वो बच्ची नहीं थी, उसने ट्रीटमेंट से अपनी उम्र को छोटी करी है। मैक्स उस लड़की को ढूंढते हुए आता है ताकि वो जान सके कि उसने ऐसा कैसे कर लिया। वो कहती है कि उम्र लेने के लिए आपके पास बहुत सारे पैसा होने चाहिए और उम्र देने वाला कोई सख्त होना चाहिए। तुम्हें इस प्रोसेस के लिए रशिया जाना होगा। वो पता लगाता है कि कौन है जो उसकी वाइफ को उम्र को लिया है। जब उसे पता चलता है कि वो एक लेडी है, वो उसे बेहोश करके किडनैप करता है। वो अपनी वाइफ को लेकर रशिया जाता है। उन्हें पता चलता है कि ये लड़की ये उन कंपनी सीईओ की बेटी है। मैक्स की वाइफ की एज उस लड़की को नहीं बल्कि सोफी को डोनेट की गई थी। सोफी को जब उसकी बेटी के किडनैप के बारे में पता चलता है, वो सोचती कि ये काम भी एडम ग्रुप नहीं किया होगा। एडम ग्रुप के लोग हमारे लोगों को मारते हैं, किडनैप नहीं करते, ये काम किसी और का है। वे जल्दी पता लगा लेते हैं कि ये काम मैक्स का ही है। मैक्स सोफी की बेटी को एक बॉक्स में बंद करके ले जाता है। वो उसे बोट में ले जाने वाला है, लेकिन वहाँ बहुत सारे गार्ड रहते हैं। ये लोग पकड़े भी जा सकते हैं। मैक्स सोफी की बेटी अपनी वाइफ के साथ बॉर्डर क्रॉस करने जाता है। वहाँ सिक्योरिटी बहुत सख्त रहती है, इसलिए वो एक फैमिली के जरिए बॉर्डर को क्रॉस कर लेता है। सोफी की बेटी कहती है कि मैं सोफी नहीं उसकी बेटी हूँ। मैक्स कहता है कि कोई बात नहीं, तुम सोफी हो या उसकी बेटी, तुम दोनों का डीएनए मैच ही होगा। मैं अपनी वाइफ को वापस से जवान जरूर बनाऊंगा। ये बात मैक्स की वाइफ को भी ठीक नहीं लगती। सोफी की बेटी कहती है कि मैं भी अपनी माँ के खिलाफ हूँ, मुझे भी ये काम बिल्कुल पसंद नहीं है। लेकिन मैक्स उसकी बातों पर यकीन नहीं करता, दोबारा उसे बांध देता है। वो तीनों एक होटल में स्टे करते हैं। सोफी की बेटी कहती है कि मैं नहाना चाहती हूँ, प्लीज मुझे नहाने दीजिए। मैक्स उसे बाथरूम ले जाकर साइड पे खड़ा रहता है। वो लड़की मैक्स को मार के भाग जाती है। मैक्स और उसकी वाइफ दोनों उसका पीछा करते हुए आते हैं। वो लड़की जंगल में भागते हुए पानी में गिर जाती है और डूबने लगती है। उसे बचाते हैं और फिर से होटल में लेकर आके उसे बांध देते हैं। सोफी अपनी बेटी को ढूंढने के लिए कहती है। कुछ लोग सोफी के वफादार गार्ड जो सोफी के लिए 30 साल से काम करते हैं, उनकी उम्र भी सोफी ने बढ़ाई है। वे लोग इस काम के लिए राजी होते हैं। ये लोगों को मैक्स की लोकेशन पता चल जाती है। ये लोग मैक्स को ढूंढने निकल जाते हैं। एडम ग्रुप के लोगों को मैक्स के बारे में पता चलता है कि उसने सोफी की बेटी को किडनैप किया है। वे लोग मैक्स को ढूंढ लेते हैं। एडम ग्रुप को कुछ ऐसा चाहिए था जिससे सोफी को काफी नुकसान पहुंच सके। अपनी बेटी को बचाने के लिए सोफी कुछ भी करेगी। एडम ग्रुप उन तीनों को बंदी बना लेते हैं। मैक्स उन लोगों को बताने की कोशिश करता है कि मैं उस कंपनी के खिलाफ हूँ, उस कंपनी के कारण मेरी वाइफ की 40 साल चली गई। एडम ग्रुप की हेड कहती है कि मुझे ये सब मालूम है, क्योंकि सोफी जवान होना चाहती थी। उसका डीएनए किसी से भी मैच नहीं हो रहा था तुम्हारी वाइफ के सिवाय। उसने जानबूझ के तुम्हारे घर को जलाया। ये सब होने के पीछे उसका एक प्लान था। सोफी अपने मकसद के लिए कुछ भी कर सकती है। ये सब सुनते ही मैक्स सोफी पर बहुत गुस्सा होता है। एडम ग्रुप को किसी भी तरह सोफी चाहिए। वो उसकी केक की सजा उसे देना चाहते हैं ताकि पूरी दुनिया को दिखा सके कि गलत काम करने वालों का अंजाम क्या होता है। सोफी की टीम मैक्स को पकड़ने आती है। एडम ग्रुप के लीडर एक प्लान बनाती है। उस प्लान के लिए मैक्स राजी हो जाता है। उनका प्लान ये है कि मैक्स सोफी को अपनी बातों पर उलझाते हुए बिल्डिंग के अंदर लेकर आए और जैसे अंदर आएगी एडम ग्रुप उसे पकड़ लेंगे। मैक्स बाहर आके कहता है कि मैं सिर्फ सोफी से बात करना चाहता हूँ। सोफी बात करने के लिए आगे आती है। वो मैक्स से कहती है कि मेरी बेटी को छोड़ दो, उसके बदले मैं तुम्हें बहुत सारा पैसा दूंगी। मैक्स कहता ठीक है, पहले अंदर चलो, इस बारे में हम अंदर जाके बात करेंगे। सोफी के गार्ड को मैक्स पर शक होता है। वो मैक्स को मारने के लिए अपना गन निकालते हैं। ये देख एडम ग्रुप उन पर गोली चलाने लगती है। दोनों के बीच फाइट होती है। समय का फायदा उठाकर मैक्स अपनी वाइफ और सोफी की बेटी को लेकर भाग जाता है। मैक्स की वाइफ को सोफी की बेटी पर तरस आता है कि वो अपनी माँ की तरह नहीं है। जब उसे पता चलता है कि वो भी अपनी माँ की तरह खुदगर्ज है, मेडिकल प्रोसेस के लिए वो खुद अपने साथ सोफी की बेटी को लेकर जाती है। मैक्स को सोफी की बेटी के ऊपर दया आता है क्योंकि उसने अपनी वाइफ को बूढ़ी होते देखा था। वो दुख क्या है उसे मालूम है कि गलती सोफी की है, उसकी बेटी की नहीं। हम उसकी बेटी को छोड़ देंगे। ये सुनते हुए बहुत गुस्सा होती है। चाकू अपने गले में रख के उसे धमकाती है। मैक्स को गाड़ी से नीचे उतार देती है। सोफी की बेटी को लेकर सीधा डॉक्टर के पास जाती है। तभी वहाँ पर एक बस आता है। उस बस में छोटे छोटे गरीब बच्चे रहते हैं। इन बच्चों की उम्र को चुरा के ब्लैक मार्केट में बेचते हैं। ये सब पता चलने के बाद भी मैक्स की वाइफ अपना ट्रीटमेंट उस डॉक्टर से करवाती है। को रास्ते में छोड़ के चले जाते हैं। वो लड़खड़ाते हुए जाती है। एक ट्रक वाले आके सोफी की बेटी को बचाते हैं। मैक्स देखता है कि एक जगह में बहुत सारे गरीब लोगों को पकड़ के रखे हैं। एक लेडी जो सोफी की बहुत वफादार है, वो सोफी से कहती है कि मुझे अब आपके पास काम करने में कोई इंटरेस्ट नहीं। मैंने आपके लिए बहुत कुछ खोया है। आपके कहने पर मैंने घर जलाया और बहुत सारे लोगों को मारा है। मुझे एक काम नहीं चाहिए बोल के वहाँ से चली जाती है। उसे देख सोफी बहुत दुख होती है, लेकिन सोफी बहुत सेल्फिश रहती है। वो अपनी बेटी को अपनी उम्र नहीं देती। वो अपनी उम्र से 20 साल तो दे सकती थी, लेकिन वो ऐसा नहीं करती है। वो अपनी बेटी से कहती है कि तुम कुछ दिन ऐसे ही रहो, तुम डरो मत, मैं जल्दी तुम्हारे डीएनए से मैच होने वाले लोगों को पकड़ के लाऊंगी, फिर से तुम्हें जवान बनाऊंगी। अब तक के लिए तुम्हें वेट करना होगा, बोल के वहाँ से चली जाती है। दूसरी तरफ मैक्स की वाइफ को दिखाते हैं। अब वो जवान हो गई है, प्रेग्नेंट भी है, लेकिन वो अब मैक्स के साथ नहीं है, किसी और के साथ है। उन दोनों को दूर से मैक्स देख रहा है। वहाँ से सीधा जीप पर चढ़ता है। ये जीप एडम ग्रुप का है। अब मैक्स एडम ग्रुप का हेड है। मैक्स ब्लैक मार्केट की तरफ जा रहा है, जहाँ गरीबों की उम्र को बेची जा रही है। ऐसे ही मूवी खत्म होती है। कैसे लगी आपको ये मूवी? अगर मूवी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास के बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। अपना ध्यान रखिए और अपनों को खुशी दीजिए। फिर मिलेंगे अगले मूवी के साथ। हमारे सब्सक्राइबर और व्यूअर्स।